तीज त्योहार धर्म चैनल पर फिर से हाजिर है एक नई जानकारी लेकर। आज हम आपको एक ऐसे पेड़ पौधे के बारे में अवगत कराएंगे जिस पेड़ का नाम इस पौधे के नाम से जाना जाता है जिसका नाम है रतन जोत। इस रतन जोत को अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग नाम से जाना जाएगा अंग्रेजी में इसे जोर तोहफा प्लांट के नाम से और संस्कृत में भांचाओर कहते हैं और मराठी में अरंड कहते हैं और अन्य अलग-अलग भाशा में अलग-अलग नाम से जाना जाता है क्या पेड़ पौधा हम रतन जोत के नाम से जानते हैं, यह पौधा बहुत ज्यादा बड़ा नहीं होता, फिर भी पांच से छे फुट का बड़ा होता है दोस्तों, यह रतन जोत का पौधा बारा मासी पौधा है, यह कभी रुकता नहीं, ना ही मुरत्ता है, हमेशा हरा भरा रहता है, लेकिन दोस्तों कभी-कभ पत्जड के मौसम में इसके पत्टे जड़ जाते हैं और पत्टे को जड़ने के बाद में सिर्फ डेंटल ही दिखाई देते हैं। पत्टे के फल को इसमें गुच्छी लगे होते हैं और जब कच्चे होते हैं तो हरे हरे होते हैं और पक जाने के बाद इनके रंग पीले हो जाते हैं और सूख जाने के बाद इसका रंग जो है बिलकुल ब्राउन और भूरे रंग का हो जाता है। आप देख लीजिये, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, अंडी के फल गुच्छे में लगती है, इसी तरीके से रतन जोत के फल भी गुच्छे में लगते हैं, लेकिन उसके फल बहुत ही सुन्दर दिखाई देते हैं और चमकीले होते हैं, तो दोस्तों देख लीजिये, पहचान लीजिये, इस रतन जोत के फलों को छोड़ने के बाद अंदर जो भी निकलता है, वह अर्बी प्लीज से आप मिलते जुलते होते हैं, और चमकीले होते हैं, तो दोस्तों देख लीजिये, पहचान लीजिये, इस रतन जोत के फलों को छो पोड़ने के बाद अंदर जो भी निकलता है वह अर्वी के बीज से मिलते जुलते होते हैं, काले काले होते हैं, लेकिन फर्क इतना होता है कि अर्डी का बीज छोटे से छोटे होते हैं और चेतनवरी होते हैं और इस रतन जोत का जो बीज है वह काले रंग का होता है और बड पहचान लीजिए, रतन जोत का पौधा बिना पानी भी सालों साल तक हरा भरा रह सकता है और यह पौधा पत्रों के बीच में भी अपना जल जमाव लेता है। इसलिए बहुत से किसान भाई इस रतन जोत की खेती भी करते हैं। तोर पर इसके डंठल को तोडेंगे तो उन नीचे से पानी छूने लगेगी और गिरने लगेगा। इसके अंदर इतना पानी भरा होता है कि इस पेड के डंठल में डालियों में ये समझ लीजिए दोस्तों कि अपनी आप इससे पानी की जरूरत नहीं होती है। ये अपनी आप ही लेता रहता है, हमेशा उसी पानी से हरा भरा रहता है। तो वह उसे नुकसान न पहुँच पाए। रतन जोत के पत्तों को कोई भी जानवर नहीं आ सकता है। इसके पत्तों को देख कर जानवर दूर भाग जाते हैं। अब आप पहचान चुके होंगे। इस पौधे को इसके फाइदे जानेंगे, आंखिर तक बने रहिए हमारे साथ और साथ ही साथ रतन जोत, हमारे शरीर की आखिरी बीमारियों को, जो कि किसी भी स्टेज पर हो, आप जीवन के अंतिम पणाम पर हो, उसकी जड़ से ठीक कर सकता है। किसी के सिर के बाल उड़ गए हो, गंजापन हो गया है, बाल उड़ रही है, या चिकन रोग हो गया है। जैसी बीमारी हो, लकवा लग चुका है। लकवा लगने की वजह से उसके हाथ पैर कमजोर हो चुकी है। तो आप रतन जोत का तेल और जैतून का तेल और मांग मलखान गिरी के तेल, तीनों तेलों को मिला कर दिन में दो बार मसाज कीजिए। और उस नस पर जहां सुननपन आ चुका है, कमजोर हो चुकी है। वहाँ पर ताकत नहीं है, उसके अंदर ताकत आने लगेगी। बस आपको इसे धीरे-धीरे करके प्रति दिन लगाना है और पैरालाइज का अटैक हो या कोई भी बीमारी हो, कुछ ही दिनों में मात्र इसे लगाने से मसाज करने से दोस्तों धीरे-धीरे करके आपके अंदर ताकत आती रहती है। इसकी जानकारी बहुत ही विस्तार से मैं आज वीडियो में नहीं बता पाऊंगा, तो थोड़ी सी ही जानकारी हम आपको बताएंगे और इसकी संपूर्ण जानकारी के लिए हम आगे नेक्स्ट वीडियो भी लेकर आएंगे, तो वहाँ भी आपको इसकी और जानकारियां म इस रतन जोत के बीज को निकालने वाले तेल को कमजोर नसों पर मसाज करने से नसों में जानतों आती है। जोडों का दर्द ठीक होने लगेगा। यहां तक कि अगर किसी को साइटिक का दर्द है, साइटिका के दर्द में भी आप रतन जोत का तेल मसाज कीजिए। इस दर्द में भी आपको आराम मिलेगा। जोत का तेल बहुत ही फाइदेमंद साबित होता है। इस रतन जोत के तेल के साथ में अन्रडी कातिल फाइदेमंद है। लेकिन इसके पत्ते भी फाइदेमंद में कुछ कम नहीं है। चाहे आपके कहीं पर भी खाज, खुजली, फोड़ा, फूसी, किसी भी प्रकार की चमडी की बीमारी हो, तो आप इसे रतन जोत के पत्तों को पीस कर पेस्ट बनाया। और पचास ग्राम पेस्ट में एक छमच हल्दी डाल कर किसी भी प्रकार की तवचा रोग बीमारी में आप इसको मिला करके लगा लीजिए, बिलकुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, ये रतन जोत का पेड़ हमारे शरीर के लिए इतना फाइदेमंद है कि समझो एक तरह की अमरित दवा मिल गई हो। मसाज करते हैं और गर्मा गरम आप कपड़े से सिकाई करते हैं तो जमा हुआ कफ तुरंत के तुरंत दो से तीन बार सिकाई करने के बाद मसाज के बाद साफ हो जाता है। तब तक ठंडा रहता है और जब सुख जाता है तो इसका तासीर गर्म हो जाता है। यह रतनजोत को ठंडा तासीर गर्म तासीर दोनों के बीच में जब यह कच्छा रहता है तो ठंडा रहता है और सुख जाता है तो गर्म होता है। तो इस तरह से यह एक बहुत ही अच्छा और आयुरवेदिक औशधी है। देख लीजिए पहचान लीजिए और अपने रोगों में इसका इस्तिमाल कीजिए। चलिए, आप सभी बहुत कुछ इस वीडियो से जान पाएंगे और इससे जुड़े हुए और भी फायदे हैं। वह हम आपके लिए आने वाली अगली वीडियो में लेकर आएंगे। क्योंकि यहां बताने बैठे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, क्योंकि इसकी जो फायदे हैं वह अंगिनत है। मैं तो यह कहना चाहूंगा कि अगर इस पर हम दो से चार वीडियो भी बनाएं तो वह भी कम है। परंतु जो हमारे दैनिक जीवन में, दैनिक चर्चा में जो बीमारियां आती हैं उनसे रिलेटेड, हमने यहां पर आपको जो है जानकारी दी है, इससे छोटी-छोटी जो बीमारियां होती हैं, उनको शीघ्र समाप्त कर देता है। उसके लिए भी हम आपके लिए आगे नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे, तो आप बने रहिए और इंतजार किया, जल्द ही आपसे मुलाकात होगी, एक नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद। तीज त्योहार और धर्म चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, क्योंकि यह एक मात्र चैनल आपके और आपके परिवार को रोग बीमारियों से जुड़ी हुई परेशानियों से मुक्त करने के लिए आपको समाधान बताता है।